स्वागत है आपका अपनी चैनल एक लव्या सटी पॉइंट पे और मेरा नाम है सचीन और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले एक लास्ट वेल्थ की हिंदी और अंत्रा बुक में से जो कावे खंड है उसमें जो बारा मासा है जिसको मलिक मुहम्मद जाईसी ने लिख देता हूं कि स्टेप वन है आपको गूगल पे जाना है और वहाँ पे सर्च बार पे एक लव्या स्टेडी पॉइंट डॉट कॉम लिखना है ये लिखने के बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन खुलेगी और इसमें जो आपको पहली वेबसाइट दिखेगी एक लव्य सब्जेक्ट के नोट्स आप पढ़ना चाते हैं आप यहां से आके फिर पढ़ पाएंगे और आज की जो वीडियो है इसमें आपको चार विकल्प मिलेंगे ठीक है बहु एकल्पिक प्रशन होंगे आपके और एक या दो कोशन के आंसर में आपसे पूछूँँगा आप और तीसरा विकल्प है रामचरित मानस चोथा विकल्प है नागमती तो बारा मासा जो यह है यह जाईसी के पदमावत महा कावे से लिया गया है ठीक है तो खा जो विकल्प है यह सही हो जाएगा दूसरा प्रशन है आपके सामने कि बारा मासा में किसके वियोग का वरणन क तो जो गहा है वो विकल्प सही हो जाएगा तीसरा प्रशन है आपके सामने अगन मास में दिन और रात की स्थिति कैसी हो जाती है ठीक है, जब अगन का महीना आता है, तो दिन और रात कैसे हो जाते हैं, पहला विकल्प है आपके सामने दिन घटता है और राते लंबी हो जाती है, दूसरा विकल्प है राते छोटी तता दिन लंबे हो जाते हैं, तीसरा विकल्प है दिन रात दोनों घटते हैं, चोथा वि विकल्प इसका सही हो जाएगा चोथा प्रश्न है नागमती को अगन मास कष्ट दाई क्यों लगता है ठीक है जो अगन का जो महीना है वो नागमती को क्यों ऐसा लगता है कि ये कष्ट दाई है तो पहला विकल्प है क्योंकि उसके पास घर नहीं था दूसरा विकल्प है क्य क्योंकि जो रतन सेन थे जो उनके प्रियतम थे वो उनके साथ नहीं थे और इसलिए नागमती को अगन मास का जो यह महीना है यह मास है यह कस्टदाई लगता है पाचवा प्रशन है आपके सामने अगन मास आने पर सभी के घरों में क्या-क्या तैयारिया होने लगी ठीक है कि कुछ इसमें कवीतां बताया गया है कि अगन मास जैसे याता है तो कुछ लोग मतलब जो होते हैं घरों में तयारिया करने लगते हैं क्या क्या तयारिय करते हैं सभी अपने घरों में पक्वान बनाने लगे या फिर सभी अपने घरों में वस्त्र और कंबल निकालने लगे या सभी घरों में रहने लगे या इन में से कोई नहीं तो इसका सही उत्तर होगा कि सभी अपने घरों में वस्त्र और कंबल निकालने लगे क्योंकि अगनवास का जब महीना आया तो सभी ने अपने घरों में ये सब तयारिया करी कि सभी ने अपने कपड़े और कंबल निकाले तो खा विकल्प सही हो जाएगा चटा प्रशन है आपके सामने नागमती का खोया हुआ रंग रूप कैसे वापिस आ सकता है ठीक है तो इसके लिए पहला विकल्प है अपना धियान रखकर या फिर गाउं वालों से बातचीत करके या फिर रत्रसेन के वापिस आने से या फिर उप्रोक्त सभी इन सभी चीजों से तो नागमती किसलिए दुखी है क्योंकि रत्रसेन उनके साथ नहीं है और उनका खोयावा रंग रूप जो है नागमती का सिरफ और सिरफ रत्रसेन के वापिस आने से आ सकता है इसलिए गा जो है वो सही हो जाएगा अब अगला प्रशने आपके सामने नागमती को कौन सी आग जला रही थी ठीक है नागमती इस कविता में एक आग से जलती है वो कैसी आग है आपको बताना है पहला विकल्ब है वियोग की आग है दूसरा विकल्प है मिलन की आग या फिर सर्दी की आग या फिर गर्मी की आग तो नागमती जो है यहाँ पे वियोग की अलग होने की अगनी में आग में जलती है इसलिए का जो अप्शन है विकल्प है वो सही हो जाएगा अब आठमा प्रशन है आपके सामने अगन के बाद कौन सा महीना आता है ठीक है अगन मास है वो जब बीच जाता है तो उसके बाद महीना कौन सा आता है पहला विकल्प है इसमें आपको माग का महीना या फालगुन का महीना या फिर पूस का महीना या वसंत का महीना तो इसमे पूस का महीना आता है जब अगन का महीना चला जाता है तो गह जो है विकल्प वो सही हो जाएगा अब नौवा प्रश्न है आपके सामने सबसे अधिक सर्दी किस महीने में होती है ये चीज आपको जब अपने बारावासा पढ़ा तो आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा सर्दी किस महीने पर पड़ती है पहला विकल्प है का अगन, खा है माग और गह है फालगुन और गह है जो है पूस ठीक है तो यहाँ पे जो है पूस का जो महीना है वो सबसे ज़्यादा ठंड भरा होता है सर्दी से भरा होता है तो इसलिए जो घा है वो सही हो जाएगा दस्वा प्रश्न है आपके सामने नागमती की विरह वेदनावा उसके मन की सर्दी कैसे कम होगी इसके लिए आपको मैं विकल्ब बताता हूँ अंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगी का है जब वे आग जलाएगी या फिर जब वे गरम वस्तर पहनेगी या जब उसका प्रेमी उसे हिर्दे से लगा लेगा या जब वे धूप में रहेगी ठीक है तो इसमें आप मुझे इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बता होगे ग्यारवा प्रश्ण है आपके सामने चकवा और चकई का मिलन कब होता है ठीक है कवीता में दो इनका वरणन किया गया है चकवा चकई का तो ये कब मिलते हैं रात में रात में मिलते हैं या फिर या फिर शाम में मिलते हैं या फिर कभी नहीं मिलते हैं या फिर दिन में मिलते हैं ठीक है तो चकवा और चकई जो हैं वो दिन में मिलते हैं और सारी रात अलग रहते हैं तो इसमें जो घा है वो आपका सही विकल्प हो जाएगा बारवा प्रशन है नागमती ने विरह को किसकी संग्या दी है ठीक है नागमती ने विरह को किसकी संग्या दी है पहला विकल्प है इसके लिए साप की दूसरा विकल्प है कोवे की तीसरा विकल्प है चिडिया की और चौता विकल्प है बाज की तो इसमें जो नागमती है उ ठीक है, जो नागमती है, उसकी जो हड़िया है, वो अपने प्रियतम से अलग होके, उसकी हड़िया कैसी हो गई है, पहला विकलब है, शंक की तरह खोकली, या फिर बरतन की तरह खोकली, या बाज की तरह, या फिर रेत की तरह, तो नागमती की हड़िया कैसी हो गई है, तो इसमें जो सही उत्तर होगा, वो होगा शंक की तरह खोकली, क्योंकि अपने प्रियतम से अलग होकर, जो नागमती की हड़िया है, वो शंक की तरह खोकली हो गई है, चोधवा प्रशने आपके सामने पाला किस महीने में पढ़ता है, ठीक है है, जो पाला पढ़ता है, वो कौन से महीने में पढ़ता है, पहला विकल्प है पूस के महीने में, दूसरा विकल्प है आपके सामने अगन के महीने में, तीसरा विकल्प है माग के महीने में, चोधा विकल्प है फालगुन के महीने में तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा माग के महीने में क्योंकि जो पाला होता है वो माग के महीने में ही पड़ता है अब पंदरवा प्रशने आपके सामने माग महीने में नागमती की क्या इस्तिती हो जाती है ठीक है जब माग का महीना आता है तो पहला विकल पर आग के समान जलने लगता है ठीक है और दूसरा विकल पर रूई के समान जलने लगता है या फिर विरह से जलने लगता है या फिर संत्रिप्त हो जाता है ठीक है यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर जो माग का महिना जब आता है तो नागमती क जो इस्तिती है वो कैसी हो जाती है रूई के समान जो है उसका शरीर या नागमती जो है वो जलने लगती है तो इसलिए जो इसका सही आंसर होगा वो होगा रूई के समान जलने लगता है ठीक है खा जो है वो सही हो जाएगा 16 प्रशने अब आपके सामने माग के महीने में नागमती के हिर्दे की स्तिती कैसी हो जाती है और इसकी तुलना किस से की गई है ठीक है माग महीने में उनके हिर्दे की स्तिती कैसी होती है और इसकी तुलना किस से की गई है तो पहला विकल्पे वेदना से भवरों के समान भर जाती है नागमती ठीक है या फिर इन में से कोई नहीं तो इसमें जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा गा जो किये भावनाओं से फूलों के समान नागमती भर जाती है सतरवा प्रशन है आपके सामने नागमती अपने पती को क्या बन कर आने को कहती है अपने हिर्दे पर बैठने के लिए ठीक है तो इसका पहला विकल्प है बाज बन कर आने को कहती है या हवा बन कर आने को कहती है या फूल बन कर आने को कहती है या भवरा बन कर आने को कहती है और कहती है कि उनके हिर्दे पे आके वो बैठे हैं भवरा बनकी अठारवा प्रश्णे आपके सामने रतन सेंसे बिचड़ने के बाद नागमती कैसे रहती थी ठीक है जब वो रतन सेंसे बिचड़ी तो वो उसके बाद कैसे रहती थी पहला विकल्प है का वह ना तो स्रिंगार करती थी ना आभूशन पहनती थी दूसरा विकल्प है वह ना तो रंगीन वस्तर पहनती है तीसर विकल्प है वह वियोग में रहती है चोथा विकल्प है उप्रोगत सभी तो इसमें जब रत्र सेन किसे वो बिछड जाती है नागमती तो वह ना तो शेंगार करती थी और ना ही वो कोई आभुशन पहनती थी वो सिरफ वर सिरफ जो वियोग की अगनी में जलती रहती थी अगला प्रशन है अब आपके सामने फालगुन मास में क्या परिवर्तन होता है ठीक है जब फालगुन का महीना आता है तो उसमें क्या क्या परिवर्तन होता है आपको बताना है तो इसमें पहना विकल्प है आपके सामने ठंड बढ़ जाती है दूसरा विकल्प है गर्मी तो ये एक विशेस्ता है तो इसमें गा जो है वो सही उत्तर हो जाएगा बीसवा प्रशन है अब आपके सामने नागमती अंतमे हवाओं से क्या संदेश भेजती है ठीक है नागमती अंतमे हवाओं से क्या संदेश भेजती है इसका अंसर आप मुझे comment box में दोगे विकल्प है इसके लिए का उसके पती को वापिस ले आए खा उसका उसको उसके पती से मिला दे और गा है उसके पती को उसके विरह की सूचना दे और गा है उसके शरीर की राख को उसके पती के पत पर ले जाए ठीक है तो ये हवाओं से आपको बताना है कि नागमती क्या संदेश पेज़ती है इसका कमेंट बोक्स में आप मुझे आंसर दोगे तो इस वीडियो में इतना ही आपका कोई डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फोलो कर सकते हैं मेरा यूजर नेम आपके सामने और आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें जै हिंद जै भारत धन्यवाद